तो रेलवे का एक ऐसा नियम जो आप शायद नहीं जानते होंगे आपको तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आप पालतू जानवर, आपके घर में कोई पालतू जानवर है तो आप कहीं सफ़र पे जा रहे हैं तो क्या आप, आप पालतू जानवर को अपने साथ train में लेके जा सकते हैं? इसी के ऊपर हम बात करेंगे और पूरा बताएंगे आपको, और इसके ले जाने का क्या नियम है इसमें भी वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो पे बने रहिए। वीडियो पे आप नए हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर बता दूँ, रेलवे से जुड़े बहुत सारे ऐसे नियम हैं जिनके बारे में आमतौर पर लोगों को पता नहीं है, जैसे कि train में आपने पालतू जानवर को साथ ले जाने की अनुमति है या नहीं। दरअसल ऐसा कई बार होता है कि आप लंबे समय के लिए कहीं जा रहे होते हैं, ऐसे में आपने पालतू जानवर, मतलब कि बात कर रहा हूँ कुत्ते या बिल्ली को घर में अकेला छोड़ नहीं सकते हैं, मजबूरी में आप उन्हें अपने साथ लेकर जाएंगे ही। अगर आप अब अगर आप अपनी कार में सफ़र करेंगे तो उसमें तो दिक्कत नहीं होगी दोस्तों, क्योंकि कार में तो आप पालतू जानवर को अपनी मर्जी के हिसाब से लेके जा सकते हैं। लेकिन अगर आप train में सफ़र करना चाह रहे हैं तो ऐसे में आप क्या करेंगे? क्या आप अपने पालतू जानवर को train के साथ लेकर जा सकते हैं? तो इसका जवाब है बिल्कुल हाँ, लेकर जा सकते हैं। रेलवे की ओर से ऐसा नियम बनाया गया है, लेकिन इसके लिए आपको एक प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। वो प्रोसेस क्या फॉलो करना पड़ेगा, चलिए इस वीडियो में हम बता देते हैं। तो वैसे तो train में पालतू जानवर को ले जाने के लिए लगेज की तरह अलग व्यवस्था होती है। आप उस खास डब्बे में अपने पालतू जानवर को कहीं भी आराम से लेकर जा सकते हैं। अगर आप उनके साथ, अगर आप उन्हें अपने साथ रखना चाहते हैं तो रेलवे की ओर से इसकी भी व्यवस्था की गई है। अगर आप अपने पालतू जानवर को अपने साथ रखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक एसी फर्स्ट क्लास की टिकट कटवाना ज़रूरी है। अगर टिकट कंफर्म है तो उसके आधार पर अपने पालतू जानवर को भी टिकट अपनी कटवानी होगी, ठीक है। उसके आधार पर अपने पालतू जानवर की भी टिकट आपको कटवानी होगी, तभी आप उसमें साथ ले जा सकेंगे। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आप पे ऊपर जुर्माना लगाया जा सकता है दोस्तों, ठीक है। अगर आप अपने पालतू जानवर को साथ फर्स्ट क्लास में भी सफ़र कर रहे हैं तो यह ध्यान रखना ज़रूरी होगा कि दोस्तों उसके साथ जो यात्री है, यात्रियों को परेशानी ना हो। अगर जानवर छोटा है तो आप उन्हें किसी टोकरी या बॉक्स में लेकर सफ़र कर सकते हैं, ठीक है। पालतू जानवरों को साथ ले जाने के लिए रेलवे का जो एक और नियम है वो है कि यात्री उन्हें लगेज ब्रेक वैन में बुक कराकर ले जा सकते हैं। इसके लिए यात्रियों को एक मामूली सी शुल्क देना होता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको एसी फर्स्ट क्लास में टिकट लेना ज़रूरी नहीं है। आप अकेले भी किसी कोच में सफ़र कर सकते हैं, अपने जानवर जानवरों के, मतलब जो भी आपका जो डोमेस्टिक पालतू जानवर है उनके साथ सफ़र कर सकते हैं। तो उसको मैं बता दिया हूँ आपको कि लगेज या ब्रेक ब्रेक वैन में बुक करा सकते हैं। यहाँ रेलवे में सुविधा दी गई है। अगर आप उसमें बुक करा लेते हैं तो आप किसी भी कोच में जा सकते हैं, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों मुझे लगता है आपको ये जानकारी नहीं पता होगी, तो ये जो जानकारी मैंने दी आपको कैसी, मतलब क्या लगा, मतलब आपको मालूम था या नहीं, मुझे ज़रूर लाइक करके बताइएगा। तो बस दोस्तों वीडियो में इतना ही था। वीडियो देखने के लिए thanks, thanks watching for my video, thank you.